इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि कौन सी सिरप किस काम आती है, सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाली कौन सी सिरप है। आज अपन बात करने वाले welminic के बारे में। आप एक मिनट में जान सकते हैं कि welminic syrup किस काम आती है। welminic syrup के बहुत सारे प्रकार आते हैं। welminic पी ढाई सौ आती है, welminic सिरप्स आती है प्लेन वाली, welminic डी एक्स आती है, welminic पी आती है और इसके बहुत सारे प्रकार है। इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि welminic syrup किस तरह से अपनी बॉडी पे इफेक्ट करती है, उसके इंग्रेडिएंट जो कंपोजिशन है वो किस तरह से अपनी बॉडी पे इफेक्ट बताते हैं और किस तरह से अपन रिलीफ पाते हैं सर्दी वगैरह से, खांसी वगैरह से। चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट है welminic सिरप्स। welminic syrup आप फोटो में देख सकते हैं किस तरह से आती है। इसका ब्रांड नेम्स है welminic syrup. जो इस जो इसको बनाने वाली कंपनी है वो अकोमेंटिस कंपनी बनाती है। कंपोजिशन की बात करते हैं तो ये सिरप welminic syrup किन चीज़ों से बनी होती है। फिनिनेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड्स होता है इसके अंदर फाइव एम जी और क्लोरफेनामाइंस होता है टू एम जी। यूज़ की बात करते हुए welminic syrup कॉमन कोल्ड के लिए यूज़ की जाती है। चिल्ड्रन को सर्दी वगैरह होती है, रनी नोज होता है, छींका वगैरह आते हैं और सर्दी के साथ साथ थोड़ा बुखार वगैरह होता है और छींका वगैरह आते हैं, सर्दी बहुत ज़्यादा हो जाती है तो welminic syrup डॉक्टर प्रिस्क्राइब करता है। welminic के अंदर जो इंग्रेडिएंट्स होते हैं तो अपनी बॉडी में किस तरह से इफेक्ट बताते हैं। Welminic syrup the contain the two medicine namely chlorpheniramines होता है इसके अंदर और क्लोर क्लोरफिनामाइंस होता है इसके अंदर, जो क्या करता है एंटी हिस्टामाइन, जो भी हिस्टामाइन रिलीज़ होता है जिसकी वजह से आपको सर्दी वगैरह हो जाती है, नाक बहती है और एंटी एलर्जिक रिएक्शन जो भी होती है, तो जो भी आपको छींका वगैरह आती है, सर्दी हो जाती है, तो इसलिए यूज़ किया जाता है। और फिनाइलेफ्रिन की बात करें तो नसल डिकंजेक्शन, जो भी नाक वगैरह बंद हो जाती है, खून का बहाव बराबर नहीं होता है तो डायलेट करने का काम करता है और आपकी नोज़ वगैरह को, आपके कफ वगैरह को रिलीफ करने का काम करता है। इसके बाद है welminic पी। welminic पी से आप समझ सकते हैं कि welminic p syrup बोले तो इसके अंदर पैरासीटामोल ऐड हो जाता है। ब्रांड नेम की बात करें तो welminic नाम से आती है और इसके अंदर जो कंटेंट्स होते हैं जिन चीज़ों से बनी होती है, क्लोरफिनामाइंस होता है, पैरासीटामॉल्स होता है, फिनिनेफ्रिन्स होता है। क्लोरफिनामाइंस इसके अंदर वन एम जी होता है और पैरासीटामॉल one hundred twenty five M G होता है और फिर एनेफ्रिन फाइव एम जी होता है। पैरासीटामॉल आप देख सकते हैं सर्दी के साथ पेशेंट को बुखार भी आता है। इसका यूज़ किया जाता है use to treat of common colds वगैरह के लिए, रनी नोज वगैरह के लिए और यूज़ किया जाता है सर्दी वगैरह, जिसको हम सर्दी बोलते हैं, treatment टू कॉमन कोल्ड वगैरह के लिए यूज़ किया जाता है और बुखार के लिए भी डॉक्टर इसको प्रिस्क्राइब करता है। जिन इंग्रेडिएंट से बनी होती है तो वो अपनी बॉडी में किस तरह से इफेक्ट बताता है।
क्लोरफेनिरामाइन्स होता है, is a anti allergic which relieve the allergic symptoms like runny nose, watery eye और स्नीजिंग्स वगैरह होती है। एंटी एलर्जिक जिसकी सर्दी हो जाती है तो ये उस तरह से काम करता है, अपनी बॉडी को जो भी एलर्जिक रिएक्शन हो रही है उसको ख़त्म करने का काम करता है। पैरासीटामॉल्स का बात करें किस तरह से अपनी बॉडी पर इफेक्ट बताता है, ये पैरासीटामॉल इज़ एनाल्जेसिक्स होता है, रिलीव करता है पेन वगैरह को, जो भी पेन वगैरह हो रहा है। एंटीपायरेटिक्स भी होता है, फीवर को रिड्यूस करने का काम करता है, क्योंकि बुखार के साथ में फीवर्स भी होता है, बुखार आ जाता है जिसकी वजह से सर्दी के साथ में, कॉमन कोल्ड के साथ में आपको बुखार वगैरह होता है, तो रिड्यूस करने का काम करते हैं। ब्लॉक करता है the release the certain chemical messenger in the brain and responsible pain and fever. जो केमिकल मैसेंजर मैसेज लेके आता है जिसके वजह से पेन और फीवर वगैरह आता है, तो ये क्या करता है, ब्लॉक कर देता है, जिसकी वजह से आपको पेन भी नहीं होगा और बुखार भी नहीं आएगा। वेलमेनिक पी पैरासीटामॉल इस तरह से अपनी बॉडी पर इफेक्ट बताता है। फिनिलनेफ्रिन की बात करते हैं तो नसल डिकंजेक्शन, जो भी नाक वगैरह बंद हो जाती है, narrow and small vessels, blood vessel small हो जाती है, providing relief for congestion and stuffiness in the nose, nose वगैरह नोज भर जाती है जिसको नाक आना बोलते हैं अपन, वो जो उसका सिक्रेशन हो रहा है जिसको नसल डिकंजेक्शन हो जाती है, उसके सांस लेने में तकलीफ जाती है, फिनाइलनेफ्रिन क्या करती है, उसको रिलीफ रिलीफ करने का काम करती है और ब्लड का फ्लो ईजीली होता है। वेलमेनिक डीएक्स सिरप्स जो इसका ब्रांड नेम्स है वेलमेनिक डीएक्स, इसका जो इंग्रेडिएंट्स है किन चीज़ों से बनी होती है चलिए वो देख लेते हैं अपन। कंपोजिशंस की बात करते हैं तो फिलिनेफ्रिन्स होता है इसके अंदर फाइव एम जी होता है, क्लोरफिनामाइंस होता है टू एम जी और डेक्स्ट्रोमिथॉर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड होता है टेन एम जी। इसके अंदर देख सकते हैं आप ज़्यादातर टेन एम जी इसके अंदर डेक्स्ट्रोमिथॉर्फेन जो कफ के लिए यूज़ किया जाता है, इस कफ कफ सप्रेशन जिसको बोलते हैं अपन। वेलमेनिक डीएक्स का यूज़ की बात वो करते हैं अपन तो ये treat of common colds and dry cough, सूखी खांसी वगैरह और सर्दी वगैरह रहती है तो वेलमेनिक डी एक्स प्रिस्क्राइब की जाती है। जो इंग्रेडिएंट से बनी होती है वो अपनी बॉडी में किस तरह से इफेक्ट बताता है, क्लोरफेनामाइंस वर्क करता है, ब्लॉक करता है एक्शंस ऑफ हिस्टामाइन, जो भी हिस्टामाइन रिलीज है बलगम वगैरह खांसी वगैरह, substance responsible causing the allergic reaction, जो भी एलर्जिक रिएक्शन हो रही है तो क्लोरफेनामाइन उसको ब्लॉक करता है, जिसकी वजह से हिस्टामाइन भी रिलीज नहीं होंगे और एलर्जिक रिएक्शन भी नहीं होंगी। डेक्स्ट्रोमिथॉर्फेंस हाइड्रोब्रोमाइड्स की बात करें, वर्क करता है, ब्लॉक करता है transmission nerve signals from the cough centres in the brains. Brain के अंदर कफ सेंटर होता है तो क्या करता है, जो ट्रांसमिशन जो सिग्नल जा रहा है कि कफ होने होना, तो ये डेक्स्ट्रोमिथॉर्फेंस क्या करता है, ब्लॉक कर देता है, जिसकी वजह से क्या होता है मसल एंड प्रोड्यूस कफ जो होता है तो पेन ब्रेन के अंदर जो होता है तो ये ब्लॉक कर दें, जिसकी वजह से क्या होगा आपको कफ वगैरह नहीं होएगा, क्योंकि ब्लॉक होगी तो कफ कहाँ से होएगा। और एक जो ड्रग्स होते हैं फिनेफ्रिन्स की बात करते हैं तो श्रिंक जो नाक वगैरह दब जाती है जिसकी वजह से क्या ब्लड वेसल ब्लड का बराबर बहाव नहीं होता है, तो क्या करता है इसको रिलीफ करने का काम करता है। नसल पासे नस नसल नास जो नसल होती है नाक होती है उसके अंदर बराबर पासे सो ब्लड फ्लो बराबर हो, फिर क्या करता है रिड्यूस करता है सफ़ी नोज जो नाक बह रही है जो हो रहा है, तो क्या करता है फिनेफ्रिन्स को ब्लॉक करने का काम करता है। Welminic P two hundred फिफ्टी इसके अंदर जो इसका ब्रांड नेम है welminic P two hundred fifty, इसके अंदर paracetamols P for paracetamol two hundred fifty M G paracetamols होता है इसके अंदर। Welminic पी टू हंड्रेड फिफ्टी का यूज़ की बात करें, use to treat of common colds, colds वगैरह के लिए और फीवर्स के लिए यूज़ की जाती है। वर्क की बात करते हैं, अपनी बॉडी पर किस तरह से इफेक्ट पड़ता है। क्लोरफेनामाइंस इसके अंदर इंग्रेडिएंट्स होता है जो anti allergic which relieve the allergy symptoms like runny nose, watery eye और स्नीजिंग्स वगैरह होती है, तो ये उस तरह से वर्क करता है, उसको ब्लॉक करने का काम करता है जो सिम्टम्स दिख रहे हैं। मेंथॉल जो इसके अंदर इंग्रेडिएंट्स होते हैं वर्क करता है compound which produce the sensation colour coolness वगैरह, coolness relieve the minor throat irritation वगैरह होता है, तो मेंथॉल उस तरह से काम करता है, कूलनेस रिलीव करता है माइनर थ्रोट इरिटेशन जो होता है। इसके अंदर पैरासीटामॉल्स होता है 250 एम जी पैरासीटामॉल्स होता है, क्या करता है एनाल्जेसिक इफेक्ट बताता है, पेन को रिलीव करता है एंड एंटीपायरेटिक भी होता है, फीवर को रिड्यूस करने का काम करता है। जो केमिकल मैसेंजर रहता है ब्रेन के अंदर जो रिस्पॉन्सिबल रहता है पेन एंड फीवर के लिए, उसको ब्लॉक कर देता है, जिसकी वजह से आपको फीवर्स नहीं होता है। Welminic पी ढाई सौ के अंदर एक और इंग्रेडिएंट्स होता है फिनिलनेफ्रिन, जो क्या करता है नसल डिकंजेक्शन, जो नसल के अंदर डिकंजेक्शन होता है सर्दी में हो जाता है। Narrow and small blood vessels हो जाती है, providing the relief congestion stiffness in nose, nose में जो प्रॉब्लम्स होती है उसको रिलीफ करने के लिए काम किया काम करता है phenylephrine. Thank you for watching this video, like share and subscribe और कमेंट कर कर बताओ आपको वीडियो कैसा लगा।